हेलो नमस्कार स्टूडेंट, मैं अभिषेक BHARGAVA, BHARGAVA CLASSES के इस यूट्यूब चैनल में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है CGPSC 2019 क्रैश कोर्स है, ठीक है। आप सभी को मालूम होगा कि 7 तारीख से यानी कि कल से जो है फॉर्म भराना चालू हो गए हैं सीजीपीएससी के। तो आज से हम क्या करेंगे कि क्रैश कोर्स करेंगे, ठीक है। क्रैश कोर्स हम करेंगे मैथ्स, रीजनिंग, ठीक है, जीके, सभी का हम लगभग लगभग क्रैश कोर्स में सारे क्वेश्चन जो संभावित है, आ सकते हैं, पूछे जा सकते हैं, उस टाइप के प्रश्नों को लेंगे। तो आज हमारा इसका पार्ट वन है जिसके अंदर हम आयु संबंधित प्रश्न लेंगे, ठीक है। आयु संबंधित एक से दो नंबर के प्रश्न पूछे जाते हैं अक्सर एग्जाम में, तो आपको बड़े ध्यान से देखना है। इन संबंधित जितने भी प्रश्न है उसको देखिएगा, उसको अपने तरीके से बनाने की कोशिश करिएगा, प्रैक्टिस करिएगा, ठीक है। तो ये हमारा जो है CGPSC PRE जो है क्रैश कोर्स स्टार्ट होता है आज से, तो शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा वीडियो को। वीडियो पसंद आए तो लाइक भी करिएगा, ठीक है, और कमेंट्स करके बताइएगा कि इस टाइप के और भी कैसे कैसे टाइप के प्रश्न जो है आपको चाहिए, किस टाइप के वीडियोस और चाहिए, तो उस टाइप के वीडियोस आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं। स्टार्ट करने से पहले वही एक बात कि अगर अभी तक आप लोगों ने BHARGAVA CLASSES के इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द वीडियो के नीचे ऐसा लाल कलर का बटन है, इसे दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन जरूर प्रेस करिएगा ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला प्रश्न क्या है। देखिए बेसिक से चलेंगे और मैं आप लोगों को दो तरीके बताऊंगा, ठीक है। इसके अंदर मैं आपको क्या बताऊंगा, एक पहला तरीका जो बुक के माध्यम से और एक दूसरा तरीका जो हम लोग करते हैं, ठीक है। तो देखते हैं, पहला प्रश्न बोल रहा है कि राम और श्याम का वर्तमान आयु का अनुपात जो है वो है छह अनुपात सात। पांच वर्ष के बाद यह अनुपात सात अनुपात आठ हो जाता है। राम की वर्तमान आयु ज्ञात करना है, जो राम है उसकी वर्तमान आयु, आयु ज्ञात करना है। राम ये रहा और राम ये है इसके अंदर में, ठीक है। तो राम की वर्तमान आयु हमको क्या करना है, ज्ञात करना है। अब जैसे देखिए, आप बुक के मेथड से जाओगे तो बुक के मेथड से पहले मैं आपको बना के बताता हूं कि बुक के मेथड में किस टाइप से बना होता है, फिर हम देखेंगे अपना शॉर्टकट, ठीक। तो देखिए इन दोनों का जो अनुपात है तो हम क्या लिख सकते हैं, देखिए यहां पर लिख सकते हैं सिक्स एक्स और ये सेवन एक्स। क्यों लिखे हमने सिक्स एक्स सेवन एक्स, क्योंकि हमको मालूम नहीं है अभी, तो हमने सिक्स एक्स और सेवन एक्स लिख लिया, ठीक है। फिर क्या है, पांच वर्ष के बाद, तो पांच वर्ष के बाद प्लस पांच वर्ष कर दिया, पांच वर्ष के बाद बोल रहा है तो कितना हो जाता है, तो हो जाता है सात बटा आठ, यानी सात अनुपात आठ हो जाता है। अब अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो क्या हो जाएगा, ये आठ छह अड़तालीस, तो ये होगा फोर्टी एट एक्स, यहाँ हो जाएगा फोर्टी, आठ पंचे चालीस, और ये सात सते कितना हो जाएगा उनचास एक्स, और यहाँ पर क्या हो जाएगा सात पंचे पैंतीस, ठीक है, इस प्रकार होगा। तो जब आप इसको कटाओगे तो यहाँ पर बच जाएगा एक्स और यहाँ पर बच जाएगा कितना, इसमें चालीस मिल गया तो पांच, तो x is equal to कितना आ गया, फाइव आ गया। जब x is equal to five आया तो यहाँ पर किसका पूछ रहा है, पूछ रहा है कि राम की वर्तमान आयु क्या है। राम ये है और राम ऊपर वाला है, तो राम की वर्तमान आयु क्या हो जाएगी, सिक्स इंटू फाइव मतलब छह पंचे तीस वर्ष। तो तीस वर्ष जो है वो राम की आयु है, तो हमारा ए ऑप्शन जो है बिल्कुल सही होगा। अब हमारे जो हम जो शॉर्टकट मेथड यूज करते हैं उससे बना के देखते हैं। तो देखिए उसके अंदर क्या करते हैं, आप सभी को मालूम होगा, आपने मेरा पहले भी वीडियो देखा होगा, तो उसके अंदर हम क्या करते हैं कि देखिए दो अनुपात दिया रहता है तो हम दोनों अनुपात को लिख लेते हैं। तो यहाँ छह बटा सात कर लेते हैं, ठीक है, इसको एक ब्रैकेट में डाल लेते हैं। उसके बाद जो अनुपात एक और दिया रहता है सात बटा आठ, उसको लिख लेते हैं और यहाँ पर डाल देते हैं, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, दूसरा जो हमारा, ये तो हमारा पहला स्टेप है, स्टेप वन में हमने ये किया, ठीक है, अब हम दूसरा जो स्टेप होता है उसमें क्या करते हैं, इन दोनों के बीच का गैप देखते हैं और इन दोनों के बीच का गैप देखते हैं, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में देखिए छह और सात मतलब एक का गैप, सात और आठ मतलब एक का गैप, मतलब एक एक दोनों जगह गैप है, इसका मतलब है कि समान है दोनों में, ठीक है। अगर असमान होता, जैसे यहाँ दो का होता यहाँ एक का होता, तो इस दो का मल्टीप्लाई इधर कर देते, ठीक है। आप सभी को गैप इन दोनों का बराबर करना है, बस ये दोनों जो गैप है वो बराबर होना चाहिए। अब देखते हैं कि छह से सात मतलब जो है इनके बीच में डिफरेंस कितने का, तो एक का है, ठीक है। छह से सात में कितने का, एक का। लेकिन क्वेश्चन में क्या बोला है कि पांच वर्ष के बाद, अब एक को पांच बनाने के लिए क्या करूंगा मैं, मल्टीप्लाई कर दूंगा पांच से, तो ये हमारा x हो गया मल्टीप्लाई जिससे किया। अब हमको बताना है कि राम की वर्तमान आयु क्या है, तो राम कौन है, ये है जो है वो राम है, और वर्तमान है ये, पांच साल बाद ये है, पांच साल बाद पूछेगा तो इधर मल्टीप्लाई करेंगे, और जब वर्तमान पूछेगा तो इधर मल्टीप्लाई करेंगे, तो क्या हो जाएगा सिक्स इंटू फाइव मतलब छह पंचे तीस, तो ये आ गया आपका आंसर। दोनों जगह तीस आया, देख सकते हो आप, जैसे आप किताब के मेथड से बनाओगे तो भी तीस आएगा, हमारे मेथड से बनाओगे तो भी तीस आएगा, और इसको आप मुंह जबानी भी सॉल्व कर सकते हो। यहाँ पर आपने देख लिया गैप दोनों का इक्वल है, यहाँ पर भी गैप इक्वल है और यहाँ पर भी गैप इक्वल है, तो बस आपको क्या करना है, यहाँ यहाँ एक गया और पांच से मल्टीप्लाई कर दो तो आपका आंसर यही के यही आ जाएगा, आपको फिर पेन कॉपी उठाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। इस प्रकार आपको सॉल्व करना है, चाहे तो आप ये पहला मेथड से भी कर सकते हैं, चाहे तो आप हमारे मेथड से भी कर सकते हैं, बहुत ईजी होता है, ठीक है। उसके बाद दूसरा प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न बोलता है कि मोहन और सोहन की वर्तमान आयु का अनुपात चार अनुपात पांच है। अट्ठारह साल पहले, अभी बात का हो रहा था, अब पहले आ गया, इनका अनुपात ग्यारह अनुपात सोलह था, तो मोहन का वर्तमान आयु क्या होगा। देखिए अभी हम फिर से वही करेंगे कि पहला जो बुक का तरीका है, फिर दूसरा हमारा जो तरीका है, दोनों से बनाकर देखेंगे, ठीक है। तो देखिए x वाले मेथड से बनाओगे तो ये क्या हो जाएगा, फोर एक्स डिवाइड बाई में क्या हो जाएगा, फाइव एक्स। अट्ठारह साल पहले की बात कर रहा है तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, क्योंकि बात क्या करता तो प्लस होता, लेकिन अभी क्या हो जाएगा माइनस, और यहां पर क्या हो जाएगा ग्यारह बटा सोलह। देखिए अब आप लोगों को क्या करना है, इंटू करना है, तो सोलह चौक चौसठ हो गया, तो ये एक्स हो गया। फिर अट्ठारह और सोलह का जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो हो जाएगा टू एटी एट, ठीक। उसके बाद में आपका यहाँ हो जाएगा ग्यारह पच्चीस पचपन, और यहाँ पर हो जाएगा अट्ठारह ग्यारह एक सौ अंठानवे, ठीक है। अब जब आप इसको माइनस करोगे तो यहाँ हो जाएगा नौ एक्स, ठीक है। फिर बराबर में कितना हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा, इन दोनों को क्या कर देंगे माइनस, तो ये हो जाएगा नाइनटी, ठीक। अब यहाँ पर x की वैल्यू कितनी आ गई, टेन। X जब टेन आ गया तो यहां पर क्या पूछ रहा है, मोहन का वर्तमान आयु क्या है। मोहन कौन है, ये मोहन है, और ये जो चार है ये मोहन है, तो फोर एक्स क्या हो गया मोहन, इसका मतलब क्या हो जाएगा फोर इंटू टेन, मतलब कि चालीस वर्ष जो है इसका सही आंसर होगा। तो चालीस वर्ष इसका जो है सही आंसर होगा। मोहन की वर्तमान आयु क्या हो जाएगी चालीस। अब देखते हैं हमारे मेथड से करके, देखिए क्या करना है कि हमको लिखना है फोर बाई फाइव, तो हमने लिख दिया फोर बाई फाइव, ब्रैकेट डाल दो, उसके बाद है यहाँ पर ग्यारह बटा सोलह। अब देखो यहाँ पर कि गैप कितना का, तो यहाँ पर एक का गैप है और यहाँ पर देखेंगे तो अब यहाँ पर आपको गैप जो है नजर आएगा पांच का, ठीक है। अब पांच का यहाँ पर है, यहाँ पर एक का, इसका मतलब कि मैं पांच का ये वाले में मल्टीप्लाई कर देता हूँ, एक का ये वाले में मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो हमारा जब गैप है जो इक्वल हो जाएगा। तो पांच चौक कितना हो गया बीस, और पांच पच्चे हो जाएगा पच्चीस, और एक ग्यारह ग्यारह एक से मल्टीप्लाई करोगे तो उतना ही आएगा, ठीक है। अब यहां से यहां देखते हैं तो कितना डिफरेंस है नौ का, लेकिन क्वेश्चन में क्या बोला है अट्ठारह साल पहले, तो अट्ठारह नौ को अट्ठारह कैसे बनाएंगे तो दो से मल्टीप्लाई करोगे। अब देखते हैं दो से मल्टीप्लाई यहां कर दिए तो मोहन का वर्तमान आयु पूछ रहा है, मोहन कौन है, ये मोहन है ऊपर वाला, ये मोहन था हमारा ऊपर वाला, और नीचे वाला सोहन था। अगर मोहन का पूछा है तो क्या हो जाएगा यहाँ पर दो से आप मल्टीप्लाई करें तो बीस इंटू टू कितना हो गया फोर्टी। अभी हमारा ऊपर भी कितना आया था, यहाँ पर देखिए आंसर कितना आया फोर्टी, यहाँ पर भी आंसर कितना आया फोर्टी, इसका मतलब हमारा आंसर बिल्कुल सही है। तो आप दोनों मेथड से बना सकते हो, बुक वाले से भी समझ सकते हो और हमारे मेथड से भी समझ सकते हो। तीसरा प्रश्न देखते हैं। देखिए तीसरा प्रश्न बोल रहा है कि सीता और गीता की वर्तमान आयु का अनुपात पांच अनुपात छह है, छह साल पहले इनका अनुपात चार अनुपात पांच था, सीता और गीता की वर्तमान आयु का योग क्या होगा। देखिए फिर से वही आपको जैसे बनाना है आप वैसे बना सकते हो। तो हम यहाँ पर जल्दी से बनाकर देखते हैं तो ये हो जाएगा फाइव एक्स, ये हो जाएगा सिक्स एक्स। पहले बोलता है मतलब माइनस कर दोगे तो पहले बोलता है मतलब माइनस कर दोगे तो ये हो जाएगा चार बटा पांच, ठीक है। ये हो जाएगा पांच पंचे पच्चीस एक्स, फिर पांच का ये हो जाएगा तीस, चार छक्का चौबीस और माइनस छह चौक चौबीस, ठीक। अब आप इसको माइनस कर दो तो यहाँ पर आएगा एक्स और यहाँ पर चौबीस में किया तो छह, ठीक है, छह बचा एक्स। तो अब आपके पास में एक्स जो है वो छह है और यहाँ पर बोलता है गीता और सीता की वर्तमान आयु, वर्तमान आयु क्या है, ये दोनों जो है वर्तमान आयु है, तो पांच इंटू क्या हो जाएगा छह, मतलब छह पंचे कितना हो गया तीस, और छह इंटू छह कितना हो गया छत्तीस, तो ये क्या हो गया छह और छह मतलब छियासठ, दोनों का योग कितना हो जाएगा, दोनों सीता और गीता की वर्तमान आयु का योग कितना हो गया छियासठ, सिक्सटी सिक्स, ठीक है। अब आप हमारे तरीके से भी बना सकते हो, देख जैसे कि यहाँ पर दिया हुआ है पांच बटा छह और यहाँ पर दिया हुआ है चार बटा पांच। अब आप गैप देखो तो यहाँ पर भी मेरे को एक का दिखता है और यहाँ पर भी मेरे को कितने का दिखता है एक का गैप। यहाँ से यहाँ देखो डिफरेंस तो एक का है, लेकिन बोलता है छह साल, तो यहाँ पर छह का मल्टीप्लाई कर दोगे तो इसका मल्टीप्लाई इसके अंदर तो छह पंचे तीस और इसका मल्टीप्लाई इसके साथ तो छह छक्का छत्तीस, तो यहाँ पर भी कितना हो गया छियासठ, मतलब आंसर हमारा सही है। आप दोनों मेथड में से किसी एक मेथड को उपयोग करो और आप आंसर निकाल सकते हो बड़े आसानी से, ठीक है। अब देखते हैं अगला। अब देखिए ये कुछ नया टाइप का प्रश्न आ गया आपके सामने में। नया टाइप का मतलब देखते हैं पढ़कर, सतीश मोहन से दो गुना बड़ा है। अभी देखिए यहां पर मैं लिखता हूं सतीश मतलब एस, मोहन मतलब एम, सतीश जो है वो मोहन से दो गुना बड़ा है, सतीश मोहन से दो गुना बड़ा है, मतलब क्या हो गया, सतीश मोहन से दो गुना बड़ा है, ये इनका रेशियो बन गया। टू और वन, ये सतीश और ये मोहन, जो बोला वो लिखा है। सतीश मोहन से दो गुना बड़ा है, मतलब सतीश हमने यहां लिखा, मोहन हमने यहां लिखा, और सतीश को दो गुना बड़ा मतलब दो गुना बड़ा है सतीश, तो दो इस टू वन, ठीक है, मोहन से। बारह वर्ष पहले, अब देखिए यहां पर बोलता है कि बारह वर्ष पहले सतीश मोहन से पांच गुना बड़ा था। अब बारह वर्ष पहले की बात की जा रही है, सतीश जो था वो मोहन से कितना गुना बड़ा था, पांच गुना बड़ा था। अभी देखिए यहां पर दूसरा रेशियो क्या बन गया, फाइव इस टू वन, ठीक है, दो रेशियो हमको मिल गए, यहां पर एक मिला, यहां पर एक मिला, ठीक, गुना बड़ा था। सतीश की वर्तमान आयु क्या है, अब बोलता है कि सतीश की वर्तमान आयु क्या है, ठीक है, वर्तमान आयु का मतलब आप समझ गए ना, ये जो है ये वाला, ये वर्तमान है। अब देखिए इसको मैं क्या करता हूं, अपने मेथड से बना लेता हूं, तो यहां क्या हो जाएगा टू इस टू वन, ठीक, और यहां क्या हो जाएगा फाइव इस टू वन। गैप देखो, इन दोनों में तो गैप एक का है, लेकिन इन दोनों में गैप कितने का है, चार का। तो आप क्या करोगे, बराबर कर लो, तो चार का मल्टीप्लाई यहां कर देंगे, तो चार दूनी आठ, चार एकम चार, एक का यहां पर मल्टीप्लाई करोगे तो भी इतना ही आएगा और इतना ही आएगा, ठीक। अब यहां से यहां जाते हैं, देखते हैं डिफरेंस कितने का है, तो तीन का है। अब मेरे को यहां पर बोला है कि बारह वर्ष पहले, तो बारह वर्ष पहले, तो बारह तीन को बारह कैसे बनाओगे, तो यहां पर चार का मल्टीप्लाई कर दोगे। जब यहां पर चार का मल्टीप्लाई किया तो वर्तमान कौन है हमारे पास, ये वाला वर्तमान था, ये वाला जो हिस्सा था ये वर्तमान था। तो वर्तमान आयु पूछ रहा है सतीश की, सतीश की वर्तमान आयु क्या है, तो आठ चौक कितना हो गया, बत्तीस। तो आपका बत्तीस वर्ष जो आ गया वो वर्तमान आयु आ गया। आप चाहें तो एक्स वाले मेथड से भी बना सकते थे, तो हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। समझ में आया आप लोगों को? देखिए सतीश मोहन से दो गुना बड़ा है, सतीश जो है ये जो वाला सतीश है ये मोहन है, दो गुना बड़ा मतलब रेशियो बन गया। बारह वर्ष पहले सतीश मोहन से पांच गुना बड़ा था, तो सतीश जो है मोहन से पांच गुना बड़ा था। दो रेशियो हमारे पास मिला तो हमने इसके अंदर पुट किया और आंसर निकाल लिया, बड़ा ही सिंपल है। चौथे के बाद में पांचवा क्वेश्चन देखते हैं। देखिए पांचवा क्वेश्चन भी उसी टाइप का है कुछ, कि अनुज की आयु पांच गुना है अपने बेटे की। अनुज, अनुज, मैं अनुज और बेटा, अनुज जो है वो पांच गुना बड़ा है अपने बेटे का, तो एक हमारे पास ये वाला रेशियो बना। बारह वर्ष बाद उसकी आयु अपने बेटे की आयु की दो गुनी हो जाती है। अब अनुज क्या हो जाता है, दो गुना हो जाता है। बस हो गया हमारा काम। ये दो रेशियो जैसी मिला हमने सॉल्व कर लिया। अब देखिए क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा पांच बटा एक और यहाँ पर हो जाएगा दो बटा एक। फिर से वही करोगे, यहाँ पर तो गैप जो है चार का है, तो इसका मल्टीप्लाई इधर कर दोगे तो ये पांच बटा एक हो जाएगा और ये हो जाएगा चार दूनी आठ और चार एकम चार। फिर से अब यहाँ पर फिर से वही हो जाएगा, यहाँ पर तीन का जो है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बारह वर्ष बोल रहा है तो तीन को बारह कैसे बनाएंगे, चार का मल्टीप्लाई करोगे। अब अनुज की वर्तमान आयु पूछ रहा था, अनुज ये है तो पांच चौक कितना हो गया, बीस वर्ष। तो अनुज की वर्तमान आयु कितनी आ गई, बीस वर्ष। बड़ा ही सिंपल है, आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है और आपका जो है क्वेश्चन सॉल्व होता चला जाएगा। तो ये हो गया पांच क्वेश्चन। छठवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए छठवां क्वेश्चन बड़ा ही इंटरेस्टिंग है, इस टाइप के क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो देखिए क्या है, चार भाइयों की आयु का योग छप्पन वर्ष है। चार भाई हैं, ठीक है, चार भाई मतलब चार हो गए, तथा उनकी आयु का अंतर क्रमशः समान रूप से चार वर्ष है। अब जो है पहला वाला जो भाई है वो दूसरे से चार वर्ष छोटा है, दूसरा जो है वो तीसरे से चार वर्ष छोटा है और तीसरा जो है वो चौथे से चार वर्ष छोटा है, ऐसे टाइप का, यानी इनकी आयु में चार चार वर्ष का अंतर है। ठीक, सबसे बड़े भाई की आयु कितनी है? अब मैं यहां पर मानता हूं कि पहला जो है वो x है, स्टार्टिंग करेंगे तो उससे बड़ा जो है वो तो x plus four, plus क्यों किया? क्योंकि चार वर्ष का अंतर है, तो x plus four. तीसरा क्या हो जाएगा, x प्लस चार का अंतर यहां पर है तो कितना हो जाएगा आठ, फिर क्या हो जाएगा एक और अंतर आ जाएगा तो x प्लस ट्वेल्व। और सब का जो योग है, देखिए यहां पर लिखा ना, चारों भाइयों का कुल योग कितना है छप्पन। ये हो गया हमारा इक्वेशन। अब इतना इजी हो गया तो आप लोग आराम से बना सकते हो, एक दो तीन और चार, तो यहां हो गया फोर एक्स, फिर प्लस क्या हो जाएगा आठ चार बारह और बारह बारह चौबीस, और ये हो गया छप्पन। तो यहाँ पर फिर से फोर एक्स और छप्पन माइनस चौबीस करोगे तो कितना हो जाएगा थर्टी टू। अब x is equal to क्या हो जाएगा थर्टी टू अपॉन फोर, तो चार एकम चार, चार आठ बत्तीस, तो x is equal to कितना आ गया हमारे पास में एट। अब क्या पूछा है, सबसे बड़े भाई की आयु कितनी है। अब इसमें सबसे बड़ा भाई कौन सा है, ये जो है सबसे बड़ा भाई है, तो x प्लस ट्वेल्व सबसे बड़ा भाई है, x की वैल्यू आ गई है आठ और यहां पर बारह, तो सबसे बड़ा भाई कितना हो गया बीस वर्ष का। कितना इजी है, देखिए माना x है, ठीक है, फिर क्या हो जाएगा, उससे अगर बड़ा है तो चार हो जाएगा, उससे और बड़ा है तो आठ हो जाएगा, उससे और बड़ा है तो समान रूप से चार चार का गैप हो गया, तो ये आ गया आपका आंसर बीस वर्ष। इस टाइप से आप क्वेश्चनों को सॉल्व करोगे तो आपसे बड़े आसानी से बनने लग जाएगा सब। देखिए प्रैक्टिस करोगे तो बनेगा। जितने भी आयु संबंधित प्रश्न है मैं लगभग सभी करा दे रहा हूं। सातवां प्रश्न देखिएगा कि तीन वर्ष पहले एक परिवार के पांच सदस्यों की औसत आयु सत्रह वर्ष थी। तीन वर्ष पहले एक परिवार के पांच सदस्यों की औसत आयु सत्रह वर्ष थी। एक शिशु के पैदा होने के पश्चात उस परिवार का औसत आयु आज भी वही है। उस शिशु की आय क्या है? बहुत सिंपल प्रश्न है, ठीक है, और ये प्रश्न मैंने शायद अभी एक दो वीडियो पहले भी कराया हुआ है, ठीक। तो इस प्रश्न को मैं आप लोगों के लिए टारगेट देता हूं। टारगेट का मतलब है कि ये आप लोगों के लिए, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर जल्दी से आंसर इसका बताएंगे कि तीन है कि पांच है कि दो है कि चार है, ठीक है। तो ये एकदम सिंपल सा प्रश्न है। अगर आप लोग CGPSC प्री एग्जाम देना चाहते हैं और आप लोगों को सभी को मालूम है कि मैथ्स का सेक्शन जो है क्वालिफाई है, तो आपको ये करना ही पड़ेगा, ठीक है, क्वालिफाई करने के लिए, क्योंकि बहुत सारे, मैं जानता हूं कि बहुत सारे लोगों का बैकग्राउंड मैथ्स का नहीं होता, उनसे नहीं बन पाता। आप प्रैक्टिस करोगे तो आपसे सब बनने लग जाएगा, पढ़ाई सिंपल हो जाता है जब आप प्रैक्टिस करते हैं किसी चीज की, ठीक है। तो इसको आप प्रैक्टिस करो और ये वाला क्वेश्चन का आंसर जो है कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर बताओ। और कमेंट सेक्शन में ये भी बताओ कि ये वीडियो कैसा लगा, ये क्रैश कोर्स जो हमने स्टार्ट किया है आज से, ये कंटिन्यू करें या नहीं करें, किस टाइप के प्रश्नों को आपको चाहिए, किस टाइप के सब्जेक्ट से चाहिए, यानी कौन से लेसन से चाहिए, कौन से टॉपिक से चाहिए, तो सारा कुछ आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट बोलता है कि राकेश और पवन की वर्तमान आयु का अनुपात चार अनुपात पांच है। चार वर्ष बाद उनकी आयु का योग अस्सी वर्ष होगा।
उनकी आयु का अनुपात चार साल बाद क्या होगा। देखिए अब यहां पर बहुत सारा चीज पूछ लिया, बोल रहा है कि राकेश और पवन की वर्तमान आयु जो है वो चार अनुपात पांच है, चार वर्ष बाद उनकी आयु का योग अस्सी वर्ष होगा, उनकी आयु का अनुपात चार साल बाद क्या होगा। तो यहां पर बहुत सारे प्रश्न बन गए। अब आपको देखिए मैं बताता हूं, सबसे पहला एक इजी स्टेप, इसको चाहूं तो मैं एक सेकंड में कर दूंगा, लेकिन एक सेकंड में नहीं करेंगे, पहले आपको समझाएंगे उसके बाद करेंगे। देखिए यहां पर क्या है, फोर और फाइव जो है वो जो अनुपात में है उसको हम लिख सकते हैं ना, ये फोर एक्स है और फाइव एक्स है, ठीक, क्योंकि हमको वैल्यू नहीं मालूम है तो हम अनुपात वाले को हमेशा फोर एक्स और फाइव एक्स लिख सकते हैं, ठीक है। अब आपको ध्यान देना है कि यहां पर जो बोल रहा है चार वर्ष बाद उनकी आयु का योग अस्सी वर्ष होगा, चार वर्ष बाद, और ये वर्तमान है, ये चार वर्ष बाद है, ये वर्तमान है, तो वर्तमान में पहले हमको निकालना पड़ेगा। तो इसके लिए चार वर्ष बाद जो है अस्सी जो उनकी आयु है, योग है अस्सी आयु, उसमें मैं क्या करता हूं चार चार साल माइनस कर देता हूं। क्यों किया? क्योंकि मेरे को वर्तमान की बात करनी है, वर्तमान में उनकी आयु का अनुपात जो है वो इतना है, तो वर्तमान का पहले निकालूंगा, चार वर्ष बाद का बाद में देखेंगे। तो चार वर्ष बाद जो उनकी आयु का योग अस्सी वर्ष है, तो वर्तमान में कितना होगा, इसमें से मैं क्या करता हूं चार चार माइनस कर देता हूं, मतलब मैं आठ वर्ष जो है माइनस कर देता हूं, ठीक है। तो यहां पर बचा दो और यहां पर बहत्तर। अब देखते हैं यहां पर तो ये हो जाएगा फोर एक्स प्लस आयु का अनुपात ना योग है यहां पर, तो four x five x is equal to क्या हो गया बहत्तर। ये कब है? जब वर्तमान की बात है, और ये चार वर्ष बाद की बात था अस्सी, इसीलिए अस्सी दिया गया था ताकि आप निकाल सको। तो यहां पर क्या हो जाएगा देखिए, ये हो जाएगा नाइन एक्स और ये हो जाएगा बहत्तर, तो एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा नौ आठ है बहत्तर, तो मतलब एक्स की जो वैल्यू आ गई वो कितनी आ गई आठ। अब जब एक्स की वैल्यू आठ आ गई है तो अब हम क्या करेंगे, पुट कर देते हैं, तो फोर इंटू एट कर दो, एक्स की वैल्यू में यहां पर एक्स की वैल्यू में पुट कर दिए, तो आठ चौक कितना हो गया बत्तीस, उसके बाद में पांच में जब पुट करोगे तो क्या हो जाएगा आठ पंचे चालीस। अब ये हमारा यहां तक हो गया क्वेश्चन। अब बोलता है कि उनकी आयु का अनुपात चार साल बाद क्या होगा। अब चार साल आगे और चला गया, वो चार साल आगे और चला गया, मतलब अगर मैं यहां पर फोर प्लस कर देता हूं, यहां पर फोर प्लस कर देता हूं, चार साल बाद हो जाता है ये, तो ये हो जाएगा छत्तीस और ये हो जाएगा चौवालीस, ठीक। अब देखिए छत्तीस चौवालीस यहां पर दिया हुआ है, लेकिन ये आंसर सही नहीं है। क्यों सही नहीं है? क्योंकि जब तक इसको आप अनुपात तब तक बनाओगे जब तक ये कट ना जाए, तो इसको काटोगे, ठीक है, तो ये कटेगा नौ बार में चार से और ये कटेगा ग्यारह बार में, तो ये अनुपात जो है इसका सही है ग्यारह अनुपात नौ अनुपात ग्यारह, ठीक। तो ये आंसर बिल्कुल सही होगा। समझ में आया या नहीं आया? जितना मैंने किया है उस टाइप से ही आपको करना है। देखिए चार एक्स पांच एक्स है ये, और यहां पर बोलता है कि चार वर्ष बाद उनकी आयु का योग अस्सी वर्ष हो जाता है, लेकिन हमको यहां पर जो दिया हुआ है वर्तमान की बात कर रहे हैं तो वर्तमान के हिसाब से चाहिए, बात के हिसाब से करता है तो बात के हिसाब से करते, ठीक है। तो वर्तमान में हमने क्या किया, आठ माइनस कर दिया। क्यों आठ माइनस किया? क्योंकि चार वर्ष बाद की आयु अस्सी वर्ष थी, उससे पहले कितना था तो बहत्तर था, तो निकल गया उससे हमारा एक्स, एक्स निकला तो हमारा ये आ गया आंसर। अब देखिए इसको शॉर्टकट कितने आसानी से करते हैं, एक सेकंड भी नहीं लगेगा शॉर्टकट में। देखिए फोर इज टू फाइव, जब ये योग वाला बात हो रहा है तभी होगा ये, नहीं तो ऐसे मत कर दीजिएगा, योग वाली बात है। तो फोर इज टू फाइव है, इन दोनों के बीच में देखिए योग कितना है, यहां पर की बात नहीं, यहां पर बात कर रहे हैं। यहां पर जो है योग दोनों के बीच में कितना है 9, लेकिन क्वेश्चन के अनुसार कितना है 72। ठीक है, तो 9 को 72 किस हिसाब से बनाऊंगा मैं, तो 9 अठे बहत्तर, तो इस 8 का मल्टीप्लाई यहां करोगे तो ये हो जाएगा, इस 8 का मल्टीप्लाई यहां करना है और इस 8 का मल्टीप्लाई यहां करना है, तो ये क्या हो जाएगा 8 पंचे 40 और इधर क्या हो जाएगा 8 चौक 32, फिर 4 4 साल दोनों में प्लस कर दोगे तो ये हो जाएगा 44 और ये हो जाएगा 36, फिर काट दोगे तो ये 9 और ये 11, तो ये आ गया अनुपात। ठीक, देखिए योग की बात करते हैं तो इन दोनों को मिला के कितना हो रहा है 9, लेकिन क्वेश्चन में कितना बन रहा है 72। ठीक, तो 9 को 72 कैसे बनाएंगे, तो 8 का मल्टीप्लाई कर दोगे तो 8 का मल्टीप्लाई यहां यहां हो गया खत्म, एक सेकंड में भी खत्म कर सकते हो और पूरा मेथड से भी बना सकते हो। ठीक, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न बोलता है कि पिता और पुत्र की आयु का अनुपात 3:1 है। देखिए पिता और पुत्र की आयु का अनुपात 3:1 है, 5 वर्ष बाद दोनों की आयु का अनुपात 7:3 हो जाएगा। 5 वर्ष पूर्व पिता की आयु है, ये पिता की आयु कितनी थी। अब देखिए यहाँ थोड़ा सा कंफ्यूजन कर रहा है बस, और कुछ नहीं है, मैं आपको बता देता हूं क्या कंफ्यूजन कर रहा है। जैसे कि हमने किया 3/1, जो हमको रेशियो दिया पहले तो वो लिख लूं 3/1 और 7/3, यही दिया है, दो रेशियो दिया हुआ है। ठीक है, ये दो रेशियो हमने यहां पर लिख लिया। यहां पर मेरे को डिफरेंस दिखता है 2 का और यहां पर मेरे को दिखता है 4 का, तो क्या करेंगे, इस 2 का मल्टीप्लाई यहां कर दो, इस 4 का मल्टीप्लाई यहां कर दो, तो ये हो जाएगा 4 तिया 12 और ये हो जाएगा 4 और ये हो जाएगा 14 और ये हो जाएगा 3 दूना 6। ठीक है, ये हो गया हमारा। अब देखो ये 12 से यहां पर जाने में क्या होता है, डिफरेंस जो है 2 का है, लेकिन क्वेश्चन में तो 5 वर्ष है। अब 2 को 5 कैसे बनाओगे, या तो यहां पर सिर्फ मल्टीप्लाई होता है या तो यहां पर डिवाइड होता है, इसके अलावा कुछ नहीं होता, यहां प्लस माइनस नहीं कर सकते, या तो मल्टीप्लाई या तो डिवाइड। अब देखिए मैं इस 2 को 5 कैसे बनाता हूं, इस 2 को यहां पर बोल रहा है ना कि 5 वर्ष बाद, तो देखिए 5 वर्ष कैसे बना रहा हूं मैं, उसको आपको बड़े ध्यान से देखना है। इसको 5 वर्ष बनाऊंगा मैं 5/2 से, कैसे बनाऊंगा, 5/2 से। यही यहां पर एक ट्रिक है, इसको ध्यान रखिएगा इस टाइप के क्वेश्चनों को, क्योंकि आप यहां पर थोड़ा सा भी चूक किए तो यहां पर आपको नहीं समझ में आएगा। ठीक है, तो इससे मैं क्या करूंगा, 5/2 बनाऊंगा। कैसे, ये देखिए कटा तो ये 5 बन गया। ठीक है, अगर मैं 2 गुणा 5/2 करता हूं तो 2 से 2 कटा तो 5 बना, तो मैंने 5 बना दिया। अब जैसे मैंने 5 बनाया है वैसे ही आपको आंसर निकालना है। क्या बोल रहा है, 5 वर्ष पूर्व पिता की आयु, मेरे को पिता की आयु चाहिए, तो पिता कौन है, ये ऊपर वाला जो है वो पिता है। अब मैं क्या करूंगा, 12 इंटू पांच बटा दो, जिससे मैंने मल्टीप्लाई किया उसी से करूंगा, तो पांच बटा दो तो ये हो जाएगा दो एकम दो, दो छक्के, तो छह पंचे तीस वर्ष। अब आप लोग यहां पर कंफ्यूज मत होइएगा कि 30 वर्ष जो है आंसर, तो एक को टिक लगा दिए। यहां पर देखिए क्या बोल रहा है कि 5 वर्ष पूर्व यानी पहले, 5 वर्ष पहले पिता की आयु क्या थी, तो 30 माइनस 5 मतलब कि 25 वर्ष।
ये आपका आंसर होगा सी। यही कंफ्यूज होता है और गलत कर देते हैं बच्चे, तो ये ध्यान रखिएगा। लास्ट क्वेश्चन जैसे मैंने समझाया है वैसे ही आपको करना है, ठीक है। तो ये मैंने इतने सारे आप लोगों को क्वेश्चन बताए आयु संबंधित, ये पार्ट वन था, यानी कि आज जो CGPSC हमने स्टार्ट किया क्रैश कोर्स, उसमें आयु संबंधित प्रश्न मैंने आप लोगों को कराए। और भी अगर मुझे मिलेगा आयु संबंधित प्रश्न जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं तो मैं और भी करा दूंगा। तो ये हमारा क्रैश कोर्स का पहला अध्याय था। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, कमेंट सेक्शन भर दीजिए, जो टॉपिक चाहिए वो टॉपिक कमेंट करिए। क्रैश कोर्स में वो, वो जैसे जैसे टॉपिक मैं बढ़ाते जाऊंगा वैसे वैसे वो टॉपिक लेते जाऊंगा। तो जितने लोग कमेंट चाहें कर सकते हैं, जो टॉपिक चाहिए, जिस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए उस टॉपिक पे वीडियोस क्रैश कोर्स के अंदर में करेंगे। जब तक आपका एग्जाम नहीं होगा तब तक इस क्रैश कोर्स को कंटिन्यू करते चलेंगे, ठीक है। वीडियो को जरूर लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ में, ठीक। तो आज के वीडियो में इतना ही था, और जो मैंने क्वेश्चन दिया उस क्वेश्चन का आंसर भी जरूर दीजिएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही था। जय हिंद, जय भारत।